इंग्लिश में बहुत प्रचलित कहावत है इम फॉर दू स्टार्स अट लीस्ट यू विल रीच दू मून इसका मतलब ये है कि कोशिश तारों में पहुचने की होनी चाहिए ताकि अगर आप असफर भी होते हैं तो कम से कम चान तक तो पहुची जाएंगे आईस की तयारी भी इसी तर्थ पर करनी चाहिए हम हर आस्पिरेंट को यही सला देते हैं कि अपनी तयारी ये सोच कर करें कि उन्हें इस परीक्षा में सिर्फ सिलेक्ट नहीं होना है बलकि टॉप रैंक हासिल करनी है आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरह से आप भी अपनी तयारी एक टॉपक की तरह कर सकते हैं नमस्कार स्वागत आपका प्रभाद एक्जाम के यूट्यूब चानल पर ये एक ऐसा प्लाटफॉर्म है जा आपको मिलती है सबी कॉंपटिटिव एक्जाम से जुड़ी महतवपून जानकारियां जो आपको किसी भी एक्जाम में सफल होने में काफी मदद कर सकती है अगर आप हमारे यूट्यूब चानल पर पहली बार जुड़े हैं तो हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और हमारे लेटिस वीडियो और अपडेट सबसे पहले आप तक पौँचें इसके लिए बेल आइगन को प्रेस करना ना भूले तो आए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की जो है टॉपर सीक्रेट आइस बनने के लिए ऐसिक पढ़ाई करें UPSC की तयारी कर रही उमीदवारों को अपने लक्षे के प्रती समर्पित होने और कड़े प्रयासों के आवश्रक्ता है अगर आपने CSE के लिए हिम्मत जोटाई है तो हमें लगता है कि आइस अधिकारी बनने के आपके मार्क में पढ़ने वाले हर प्रकार के अवरोधों को पार करने की शम्ता भी आप में होगी तैयारी शुरू करने से पहले जरूरी है कि आप एक बार सभी विश्यों का पूरा सिलेबिस जान ले syllabus में हुए हर नए बदलाव को जानने के साथ ही कभी-कभी जरूरत पढ़ने के लिए उसकी soft या hard copy अपने पास रखें Prillants और Mains के syllabus के जरूरी बिंदू आप चाहे तो एक paper में लिखकर अपने study table पर चिपका सकते हैं अपनी शम्ता के अनुसा टाइम टेबल बनाएं और उसे religiously follow करें टाइम टेबल बनाते समय ये ध्यान रखें कि वो ऐसा ना हो जिससे आप follow ना कर सकें वरना ये counter productive हो सकता है दोस्तों टॉप बर्स अपना routine दुनिया के हिसाब से नहीं बलकि अपने लिए बनाते हैं यूपी ऐसी के उच तरिये सधानतों को समझने के लिए जरूरी है कि आग की मूल जानकारी अच्छी हो इसलिए fundamentals को मजबूत करने पर ध्यान दे इसके लिए NCRT किताबों को जितनी बार हो सके उतनी बार पढ़े इसके chapters के end में दिये गए questions को भी solve करे मसबूत नीव आपको विश्यों को व्रिस्तित तयारी करने में मदद करेगी जो यूपी ऐसी परीक्षाओं में सफल होने के लिए बेहत जरूरी है परीक्षा की समझ हासिल करने के लिए आपको पिछले सभी question paper solve करने की आवशकता है इससे आपको important sections और धोराय जाने वाले प्रशनों का अंदाजा हो जाएगा इसके अलावा पिछले प्रशन पत्रों को पढ़ने से आपको अपनी तयारी का भी अंदाजा हो जाएगा कोशिश करें कि तयारी की शुरुवाती दिनों में आप महीने में एक या दो बार mock test जरूर ले जैसे जैसे exam नस्दीक आते जाएं तो आप सब्ता में एक बार फिर दो बार और पिर daily mock test की practice करें इसके साथ या answers लिखनी की भी practice लगातार करती रहें UPC की तयारी में revision का बहुत importance होता है अक्सर हम यह सोच लेते हैं कि revision तो exam के नस्दीक आने पर करनी चाहिए लेकिन यह धारना toppers की नहीं होती वो near-met अंतराल पर revision करते रहते हैं revision के लिए यदि आप अपने notes बनाएंगे तो बहतर होगा इससे आपके मन में points clear होंगे और exam में आप points के आधार पर बहतर answer भी दे पाएंगे notes बनाने के लिए scientific methods जैसे की fenomen technique, mind mapping, reverse recall का भी सहारा ले सकते हैं पढ़ाई के नीरस तरीके को बदल कर उसे रोचक बनाने के लिए आप सवालों के placards बना सकते हैं UPSC परीक्षा में current phase का section बहुत important होता है ये section exam में आपका खेल बना भी सकता है और बिगाड भी सकता है ये section कितना important है इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि history और polity का अलावा लगबग हर subject के questions का एक बड़ा part current phase से समबंदित होता है रिजन के अलावा personal interview के लिए भी आस पडोस और विश्व भर के राजनेतिक, एतिहासिक, सामाजिक और आर्थिक जगत में होने वाले हलचल की जानकारी होना आवशक है इसलिए इस section को ignore मत कीजिए इसकी तैयारी के लिए नियमित अकबार और मागजीन पढ़ने की आदत बनाए इसके notes भी date-wise सैयार करे उमीद है हमारी IS की तैयारी से जुड़े tips की मदद से आप भी इस परीक्षब को पास करने के लिए तैयार है अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया है तो इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर करें और अगर आपके पास हमाई ले कोई भी सवाल है तो इसे comment section में लिखकर हमें बता सकते हैं जल्दी आपसे फिर बुलकात होगी एक नए topic पर एक नए वीडियो के साथ देखते रहें ये प्रभात exams नमस्कार झाल